नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। दिल्ली शराब घोटाले में जेल में बंद manish sisodia और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जेल में बंद Satyendar Jain को आ, कहीं ना कहीं मुश्किलें बढ़ रही हैं उनके लिए और उन्हें जमानत नहीं मिल पा रही है, जिसको लेकर अब दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर Satyendar Jain और manish sisodia BJP में शामिल हुए तो उन्हें जमानत मिल जाएगी। ये बेहद चौंकाने वाला बयान है aam aadmi party के नेता और दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal का, जो उन्होंने दिल्ली विधानसभा में दिया है। जी हां, दिल्ली विधानसभा में arvind kejriwal ने manish sisodia और Satyendar Jain को लेकर ये बयान दिया है कि अगर वो BJP में शामिल हो गए तो दोनों को जमानत मिल जाएगी। लेकिन सवाल ये है कि क्या arvind kejriwal ने कोर्ट का अपमान किया है ये कहकर, क्योंकि जाहिर तौर पर एक तरफ दोनों ही मामले जो हैं वो फिलहाल कोर्ट में हैं, जहां दिल्ली हाई कोर्ट से लेकर supreme court में भी अभी तक manish sisodia को जमानत नहीं दी है। तो जाहिर तौर पर जो शराब घोटाले में आरोपी हैं, दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम और शिक्षा मंत्री रहे हैं manish sisodia, उन्हें अभी तक जमानत नहीं मिली है। और इस पूरे मामले में जो कोर्ट की तरफ से अब तक टिप्पणी की गई है उसमें साफ तौर पर यह बताया गया है कि दरअसल इस शराब घोटाले के जो मुख्य आर्किटेक्ट हैं वो manish sisodia ही हैं। तो ऐसे में क्या ये कहकर कि वो BJP में शामिल हो जाएंगे तो उन्हें जमानत मिल जाएगी, arvind kejriwal ने कोर्ट का अपमान किया है, ये जाहिर तौर पर बड़ा सवाल बना हुआ है। क्योंकि Satyendar Jain की अगर बात की जाए तो वो मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जेल में बंद हैं, तिहाड़ जेल में वो सजा काट रहे हैं, जमानत उन्हें नहीं मिल रही है। निचली अदालत से लेकर दिल्ली हाई कोर्ट और अब supreme court का रुख उन्होंने कर लिया है। तो दोनों ही के पूर्व मंत्री हैं जो कि kejriwal सरकार में मंत्री रहे हैं, उन्हें जमानत नहीं मिल रही है, जिसको लेकर दिल्ली विधानसभा में ये arvind kejriwal की ओर से बयान दिया गया है। उन्होंने ये कहा है कि अगर आज BJP में manish sisodia और Satyendar Jain शामिल हो जाते हैं तो उन्हें तुरंत जमानत मिलेगी, लेकिन वो झुकने के लिए प्रतिबद्ध नहीं है, ये kejriwal की ओर से कहा गया है। आपको ये भी बता दें कि News एजेंसी पीटीआई ने ये खबर दरअसल दी है कि इस तरीके का बयान arvind kejriwal की ओर से जो है वो विधानसभा में दिया गया है। लेकिन जाहिर तौर पर ये चौंकाने वाला बयान है, क्योंकि एक तरफ रामवीर सिंह बिधूड़ी जो कि BJP के लीडर हैं, उन्होंने दरअसल इस पूरे मामले को विधानसभा में उठाया था और ये कहा था कि मनीष सिसोदिया और Satyendar Jain ने हजारों करोड़ रुपए के घपले किए, इसलिए कोई भी कोर्ट उन्हें जमानत नहीं दे रही है। नेता प्रतिपक्ष ने दिल्ली विधानसभा में उठाए सवाल तो arvind kejriwal वहां से निकल गए, यानी उन्होंने जवाब नहीं दिया और ना ही उन्होंने जो है वो बयान सुनने की हिम्मत उनकी हुई। जाहिर तौर पर arvind kejriwal ने दो दिन का विधानसभा का सत्र बुलाया था, लेकिन उस सत्र को अपनी मनमर्जी से एक दिन बढ़ा दिया, यानी कुल तीन दिन का ये सत्र हुआ। इस सत्र के दौरान उन्होंने मणिपुर के मुद्दे को लेकर, साथ ही चीन के मुद्दे को लेकर, दिल्ली अध्यादेश बिल को लेकर सरकार को घेरा, BJP पर निशाना साधा। लेकिन इन सब के बीच उन्होंने दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम और arvind kejriwal के बेहद करीबी और सहयोगी manish sisodia का जिक्र किया। उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री रहे Satyendar Jain का जिक्र किया, जो मनी लॉन्ड्रिंग मामले में तिहाड़ जेल में बंद हैं, और एक बार फिर से ये कहा कि अगर वो BJP में शामिल हो जाते हैं तो manish sisodia और जैन को तुरंत जमानत मिल जाएगी। जाहिर तौर पर ये सीधे तौर पर कोर्ट का अपमान arvind kejriwal ने किया है और ये पहला मौका नहीं है, बल्कि इससे पहले भी इसी तरह से कहीं ना कहीं कोर्ट का अपमान जो है वो aam aadmi party और उसके नेता करते नजर आए हैं, क्योंकि इससे पहले भी दरअसल ये arvind kejriwal का ही बयान था कि प्रधानमंत्री और BJP manish sisodia को इसलिए बदनाम कर रहे हैं ताकि ईडी और सीबीआई जैसी जांच एजेंसी के डर से वो aam aadmi party छोड़कर BJP में शामिल हो जाएं। तब उन्होंने ट्वीट के जरिए ऐसा कहा, लेकिन अब दिल्ली विधानसभा में उन्होंने ये बयान दिया है। ये बयान बेहद चौंकाने वाला है और सीधे तौर पर न्यायपालिका का अपमान कर रहे हैं। वो हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि फरवरी में manish sisodia को गिरफ्तार किया गया था और उनकी गिरफ्तारी के बाद से उनके इस पूरे घोटाले के सिलसिले में चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। एक के बाद एक गिरफ्तारियों का दौर बढ़ रहा है और जिस तरीके से गिरफ्तारियां हो रही हैं, जांच आगे बढ़ रही है और जिस तरीके से manish sisodia के खिलाफ ईडी और सीबीआई दोनों ही जांच एजेंसी को सबूत मिले हैं, तो जाहिर तौर पर सिसोदिया के लिए मुश्किलें बढ़ रही हैं। हालांकि सिसोदिया ने अलग-अलग हथकंडे अपनाए हैं कि वो किस तरीके से जेल से बाहर आ पाएं, जहां उन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में भी यही दलील दी कि उनकी पत्नी की तबीयत खराब है। हालांकि उन्हें उनकी पत्नी से मिलने का मौका भी दिया गया, लेकिन तब उनकी पत्नी की तबीयत खराब हो गई। उसके बाद अ, supreme court में मामला पहुंचा तो supreme court ने ये कहा कि उनकी पत्नी की तबीयत अब स्थिर है, यानी अब उनकी पत्नी की तबीयत खराब नहीं है। जैसा कि उन्होंने दलील दी थी कि दरअसल उनकी पत्नी की तबीयत खराब है तो ऐसे में उन्हें जमानत दे दी जाए, लेकिन ये पूरा मामला बेहद गंभीर है, जो पूरा शराब घोटाला है और ईडी और सीबीआई दोनों ही मामलों में फिलहाल supreme court में याचिकाएं सिसोदिया ने दायर की हैं। और आपको ये बता दें कि अब सितंबर के दूसरे हफ्ते में supreme court में इस पूरे मामले की सुनवाई होगी, लेकिन ईडी और सीबीआई की ओर से जो कोर्ट में दलीलें दी गई हैं उसमें ये साफ तौर पर कहा गया है कि अगर सिसोदिया को जमानत दे दी जाती है तो जाहिर तौर पर वो सबूतों के साथ छेड़छाड़ करेंगे और इस पूरे मामले को कहीं ना कहीं वो रफा दफा करने की कोशिश करेंगे, गवाहों को प्रभावित करेंगे। तो ये तमाम दलीलें कहीं ना कहीं जांच एजेंसियों की ओर से दी गई है और यही वजह है कि अब तक की जो सुनवाई हुई है, फिर चाहे वो निचली अदालत में हुई हो, फिर चाहे वो दिल्ली हाई कोर्ट में हुई हो, उसके बाद supreme court का जब रुख किया गया तो supreme court में भी सुनवाई हुई। तो कुल मिलाकर अभी तक सिसोदिया और जैन को कहीं से कोई राहत नहीं मिली है। और arvind kejriwal ये बखूबी तरीके से जानते हैं कि जब तक कि भ्रष्टाचार के मामले में जैन और साथ ही सिसोदिया जेल में बंद रहेंगे तो जाहिर तौर पर arvind kejriwal की मुश्किलें भी बढ़ेंगी, क्योंकि arvind kejriwal पर भी शक की सुई गहरा रही है, उनसे पूछताछ हुई है, लेकिन आने वाले वक्त में क्या जांच एजेंसियों के रडार पर एक बार फिर से kejriwal आएंगे इस पूरे घोटाले के मामले में, ये देखना अहम होगा। लेकिन आज उन्होंने दिल्ली विधानसभा में ये कहा है, लेकिन आपको ये बताते हैं कि इससे पहले arvind kejriwal ने अपने जन्मदिन के मौके पर एक ट्वीट किया था। उस ट्वीट में उन्होंने ये कहा था कि दरअसल उन्हें सिसोदिया की बहुत याद आ रही है। अपने ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा कि दरअसल सिसोदिया को झूठे केस में फंसाया गया है। उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि हम शिक्षा का जो महत्व है वो बच्चों को बताएंगे, बच्चों को शिक्षित करेंगे, इससे सिसोदिया भी खुश होंगे। तो कहीं ना कहीं ये देखने को मिल रहा है कि सिसोदिया की याद आजकल arvind kejriwal को कुछ ज्यादा ही आ रही है। हालांकि फरवरी से वो जेल में बंद हैं, उनके मामलों की सुनवाई कोर्ट में हुई है, तो कहीं ना कहीं उनका जो डर है वो उनके बयानों में झलकता है, क्योंकि BJP ने जब इस पूरे घोटाले का जिक्र रामवीर सिंह बिधूड़ी, जो कि नेता प्रतिपक्ष हैं विधानसभा में, उन्होंने जब इन घोटालों का जिक्र किया तो arvind kejriwal ने वहां इन घोटालों का नाम तक नहीं सुना। इससे पहले जब शीश महल का जिक्र विधानसभा में हुआ तो राखी बिरला, जो कि विधायक हैं aam aadmi party की, वो भड़क गई। तो कुल मिलाकर कहीं ना कहीं स्थिति बिल्कुल स्पष्ट है कि arvind kejriwal के लिए बतौर मुख्यमंत्री राजधानी दिल्ली में मुश्किलें बढ़ रही हैं और क्योंकि दिल्ली अध्यादेश बिल अब कानून बन चुका है तो उसको लेकर बौखलाहट है और यही वजह है कि अब इस तरीके की बातें, इस तरीके के आरोप लगाकर कहीं ना कहीं इस पूरे मामले से खुद को किस तरीके से कहीं ना कहीं नापाक दिखाने की कोशिश की जाए, इसको लेकर तैयारियां arvind kejriwal कर रहे हैं। हालांकि उसमें सफलता हाथ नहीं लग रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।